MKN Tuber channel में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि पैसे कैसे बचाएं। देखिए, कई सारे वीडियोस बने बने हुए रहते हैं कि मैं देखता हूँ कि वहाँ पर बताया जाता है कि पैसे को कैसे कहाँ पर लगाएं, कहाँ पर निवेश करें, निवेश का सही ऑप्शन क्या है। इस तरह के कई सारे वीडियोस मैं भी देखता हूँ। लेकिन मेरे मन में एक सवाल आता है, जब मेरे पास पैसे होंगे तभी तो मैं पैसे को निवेश करूँगा, इन्वेस्ट करूँगा। इन्वेस्टमेंट की बात तो बाद में आती है, पहली बात तो है कि मेरे पास पैसे तो होने चाहिए ना। तो आज हम इसी बात पर फोकस करेंगे, ये जानने का प्रयास करेंगे कि पैसे कैसे बचाएं। तो देखिए, होता यह है कि हम कई बार पैसे बचाना चाहते हैं, कई सारा कैलकुलेशन कर लेते हैं कि हाँ मेरा मंथली इनकम इतना है और उसमें से मैं इतना परसेंट बचा लूँगा, फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल है, ये है वो है। हमने भी चैनल पर कई सारे वीडियोस भी बनाए हुए हैं कि कैसे उसमें हमने कैलकुलेशन करके बताया है कि आप कितना पैसा बचा सकते हैं, कैसे आपके पैसे पैसे बचेंगे। शायद आपने उनमें से कुछ वीडियोस भी देखे होंगे। लेकिन बात ये आती है कि जब प्रैक्टिकली ग्राउंड रियलिटी प्रैक्टिकली बात आती है तो वहाँ पर पैसे खर्च हो जाते हैं। कैसे खर्च होते हैं इसका हमें कुछ अंदाज़ा ही नहीं होता और कई बार हमारा हमारा जेब खाली हो जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि ऑनलाइन की वजह से ये हो रहा है, online shopping जब से आया है उनके पैसे जो हैं खर्च होते जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ऑनलाइन या ऑफलाइन की बात नहीं है। तो बात क्या है, इसको हम पहले देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपके साथ एक फॉर्मूला शेयर करूंगा जिससे कि आप अपना पैसा बचा लेंगे, जरूर बचा लेंगे, हंड्रेड परसेंट बचा लेंगे। बस इसमें आपको मैं थोड़ी सी मेहनत आपसे मैं करवाऊंगा, तो आप मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बात, पैसे हम क्यों नहीं बचा पाते हैं, इसका रूट कॉज क्या है। ऑनलाइन online shopping की बात हो, ऑनलाइन की बात हो, ऑफलाइन की बात हो, कोई भी बात हो, मेन बात क्या है? मेन बात यह है कि एक एग्जाम्पल से हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए मैं शॉपिंग करने के लिए जा रहा हूँ, शॉपिंग मॉल में मॉल में मैं गया, ठीक है, मॉल भी छोड़ दीजिए, छोटी सी दुकान में मैं गया वहाँ पर शॉपिंग करने के लिए, और मैंने पूरा अपना एक लिस्ट बना बनाया हुआ है कि क्या क्या सामान मुझे खरीदना है। ठीक है, मैंने सामान खरीद लिए, लेकिन जैसे ही मैंने देखा कि कहीं पर कोई चमचमाता हुआ बॉक्स है, उस पर लिखा हुआ है फ्री, इतना परसेंट फ्री, फ्री ऑफर, तो मेरा दिमाग जो है वो अलग तरह से काम करता है। वहाँ पर मैं ये सो, नहीं सोचता हूँ कि वो वो सामान जो है क्या मुझे खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, क्या मेरे बजट में आ रहा है, वो सब मैं बाद में सोचता हूँ। पहले तो मैं देखता हूँ कि क्या है, इसको थोड़ा देखते हैं, इसमें क्या है, इसको थोड़ा देख लेते हैं। फिर जैसे मैं देखता हूँ हाँ प्राइस भी थोड़ा ठीक ठाक है, अफोर्डेबल है, तो उसको मैं ले लेता हूँ। मुझे उसका ज़रूरत है या नहीं है, मेरे मंथली बजट में आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो मैं नहीं सोचता हूँ। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमारे साथ शेयर करें, इससे हमारा जो हमको इसको समझने में आसानी होगी। तो ऐसा कई बार होता है। और यहाँ पर तो मैं छोटी सी दुकान का एग्जाम्पल ले रहा हूँ। अगर आप सुपरमार्केट में चले जाएँ, किसी मॉल में चले जाएँ, तो वहाँ पर तो पूरा एक सेक्शन बना रहता है कि हाँ अभी न्यू ईयर ऑफर चल रहा है, क्रिसमस ऑफर चल रहा है, one buy one get one free. कई बार हम कई बार क्या 99% केस में हम इस तरह के जो है बहकावे में आ जाते हैं और सामान खरीद लेते हैं, हमारा बजट पूरी तरह से गड़बड़ा जाता है।
इन्हीं आदतों की वजह से, यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल लिया है, इन्हीं आदतों की वजह से जो हमारा पैसा जो है वो नहीं बच पाता है। और यहाँ पर देखिए हमारा इमोशंस, हमारे इमोशंस जो हैं वो हावी हो जाते हैं। कैलकुलेशन वगैरह छोड़ ही दीजिए, उनको हम भूल ही जाते हैं। इमोशंस हमारे माइंड पर हावी हो जाते हैं और हमारे पैसे खर्च हो जाते हैं। तो अब करना क्या है, इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है कि हमें इन्हीं इमोशन को ही काम पर लगाना है और पैसे बचाने हैं। कैसे बचाएंगे? तो आप एक पेन एंड पेपर लीजिए और उस पर आप लिखिए, मैं पैसे बचाऊंगा, पैसे बचाना मेरे लिए ज़रूरी है, क्योंकि आगे का पोर्शन आपको कंप्लीट करना है। आपको पैसे क्यों बचाना है, वाई वाई आपके लिए पैसे बचाना क्यों ज़रूरी है, ये बात पहले आप सोचिए। क्या आपको अपने बच्चे के एजुकेशन के लिए पैसे बचाना है? क्या आपको कार खरीदना है? क्या आपको घर लेना है? आपको क्या करना है? क्या आपको अपने शादी की तैयारी करनी है? आपके बेटे की शादी करनी है? जो भी आपको करना है वो स्ट्रांग, उसको पहले सोचिए, उस इमोशन को आप स्ट्रांग कीजिए और उसके बाद एक पेन एंड पेपर लीजिए और उस पर आप लिखिए, उस बात को लिखिए। एक बार नहीं, मैं तो बोलता हूँ उसको दस बार लिखिए, टेन टाइम्स लिखिए। और अगर हो सके तो कहीं पर लिखकर उसको ऐसी जगह पर रख दीजिए जिसको आपको बार बार देखना पड़े, बार बार आप उसको देखें। उसके बाद होगा ये कि वो इमोशन आपका स्ट्रांग हो जाएगा और आप पैसे ज़रूर बचा लेंगे, ये मेरी गारंटी है, आप अपना पैसा ज़रूर बचा लेंगे। कैसे बचाएंगे, कहाँ पर निवेश करेंगे, उस पर कई सारे ऑप्शन है। हमने एक छोटा सा वीडियो भी बनाया हुआ था कि मिडिल क्लास से अगर आप बिलोंग करते हैं तो कैसे आप लाखों रुपए एक साल में बचा सकते हैं। उसका सबसे आसान तरीका बिना कोई रिस्क के एक PNB का फ्लेक्सी RD स्कीम है, उसके ऊपर डिटेल वीडियो हमने बनाया हुआ है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसको देख सकते हैं, पैसे वहां पर निवेश कर सकते हैं, कोई रिस्क नहीं है। निवेश तो हो जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, एक बार आप पैसे बचा लें तो सब हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप अगर मेरी बात से एग्री करते हैं तो वीडियो को एक लाइक दबाइए, चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, नमस्कार।